इसलाम अलिकुम दोस्तों आज मैं सिखाऊंगी आप लोगों को एक ब्योटी टिप्स ग्लोइंग स्किन के लिए मैंने एक तावा रखा है गैस में अच्छी तरह से गरम हो गया है तावा इसमें मैं अभी डालूंगी एक टीस्पून हल्दी जो अमारे घर में रहते ही है देख रहे है दोस्तों यसे भून रहा है यह तब तक हम लोग भूनेंगे जब तक कि ब्लैक कलर की ना हो जाए पूरा चार्कॉल के जैसा सिर्फ हल्दी है और कुछ भी नहीं है देखें आप कलर सेंज हो रहा है देखें आप दोस्तों पूरा कलर सेंज हो गया है अब यह रेडी है देखिए दोस्टो देखिए दोस्टो ये कलर सींजों के ऐसा हो गया है अभी इसको हम थंदा होने के लिए रखेंगे थोई दिर ऐसे ही आप लोग देख रहे ये थंदा हो गया है पूरा अभी मैं इसमें दालूंगी एक तीस देर स्पून हनी अच्छे से मिक्स कर लेंगे लोग देख रहे हैं मिक्स करने के बाद कुछ ऐसा हो गया है अभी हम पहले देखिए दोस्तो ये मिक्स होने के बाद ऐसे हुआ है सिर्फ हल्दी को मैंने जला दिया था पूरा और हनी सहर बागी कुछ भी नहीं है अभी पूरा फेस पे हम लोग ऐसे रब करेंगे अब लोग देखें मैंने पूरा फेस पे लगा लिया है गडन में भी लगा लिया है अभी हम इसको पास मिनित के लिए जब टक ग्राइन हो जाए तब तक रखेंगे उसके बाद हम थन्दा पानी से वाश कर लेंगे अभी अप लोग देख सकते मेरे स्किन मैंने दस मिनित लगाने के बाद थन्दा पानी से धोल लिया है दोने के बाद रिजल्ट ऐसा है अप लोग योज कर सकते हैं इसका कोई साइट अफेक्ट नहीं है क्योंकि टर्मेरिक स्किन के लिए बहुत अच्छा है हल्दी हनी भी अच्छा है पर आप लगाने से पहले एक बड़ हाथ में यहां पर लगा के देख लीजिए अगर आपको सूट नहीं हो रहा है तो आप मत लगाईए अगर सूट हो रहा है तो आप लगाईए और मेरे वीडियो को अगर पसंद आए मेरे वीडियो तो मेरे वीडियो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दीजे